सूर्य देव को समर्पित को नार्क का सूर्य मंदिर भारत का एक प्रमुख पर्यटन स्थल है ओडिशार राज्य के पूरी जिले में स्थेतिय मंदिर सूर्य देव के आलंकरित रथ के आकार में निर्मित है मगर यदी हम आपको ये बताएं कि इस मंदिर और इसके इतिहास के बारे में कुछ ऐसी रोचक जानकारी है जिसके बारे में आज भी कईयों को मालूम नहीं है तेरहवी शताब्दी में पूर्वी गंगा शासक नरसिमह देव प्रथम द्वारा निर्मित कोर्णार्क सूर्य मंदिर कलिंग स्थापत्य के पहतरीन उधारनों में गिना जाता है ये मंदिर करीब एक सो फीट उचा है इस मंदिर में 24 विशाल नकाशीदार पहिये हैं जिनको साथ दोड़ते घोड़ों द्वारा खीचा जाता है आईए हम आपको इससे जुड़ी कुछ ग्यानवर्धक बाते बताते हैं कोनार्ख सूर्य मंदिर भारत के उन चंद मंदिरों में गिना जाता है जहां एक जिराफ की आकरुती मौजुद है स्टोन पैनल में निर्मित इस चित्र में एक व्यापारी द्वारा एक शासक को जिराफ भेट करते देखा जा सकता है हाला कि ये बात आज तक स्पष्ट नहीं हुई है किस में किस शासक या फिर किस घटना को दर्शाया गया है मगर च्यूकि जिराफ सिर्फ आफरिका में ही पाया जाता है ये आकरुती इस तथ्य की साक्षी है कि ओडिशा और अफरिका की बीच सक्रिय व्यापारिक संबंद थे आज जो हम कोनार्क सूर्य मंदिर का परिसर देखते हैं वो दरसल एक जमाने में काफी विशाल था और ये कई शताब्दियों तक कायम रहा अगर सिर्फ कोनार्क सूर्य मंदिर पर गौर करें तो इसका शिखर एक जमाने में इतना उचा था जिसके कारण मंदिर की मौजूदा उचाई दुगनी हुआ करती थी अबुल फजल द्वारा सोलवी शताब्दी में लिखी एने अकबरी में इस मंदिर के विशाल रूप का जिक्र किया गया है जो हर सैलानी को आकरशित करता था कोनार्क सुर्य मंदिर और इसके परिसर कैसे अपने मौजूदा रूप तक पहुँचे ये आज एक रहस्य है मगर उस सुनेहरे काल के अवशेश आज इस मंदिर और इसके परिसर में मौजूद माया देवी और वैशनव मंदिरों में देखा जा सकता है सोलहवी शताबदी और अठारवी शताबदी के बीच कई यूरोपियन नाविको और मलाहों ने कोनार्क सुर्य मंदिर का जिक्र एक ब्लैक पैगोड़ा के तौर पर किया था कारण ये था कि उसकी सनरचना एक पैगोड़ा या बौध मंदिर से मेल खाती थी और ये एक दूरी से काले रंग का दिखता था ये कई जहाजों और नावों के लिए एक लाइट हाउस या फिर तट पर मौजूद एक निशान के तौर पर भी मददकार साबित होता था स्थलों की तरह भारतिय सम्विधान में रेखांकिर चित्रों को प्रेरित किया है वहीं इस मंदिर में मौजूद सूर्य देवता के विशाल रत में आलंकृत पहियों में से एक को आज के मौजूदा 10 रुपे नोट में देखा जा सकता है क्या आप जानते हैं कि कोनार्क सूर्य मंदिर का जुड़वा गौलियर में हैं मशहूर उद्योगपति घंशयाम दास बिरला द्वारा सन 1908 के दशक में निर्मित गौलियर के सूर्य मंदिर का निर्माण कोनार्क के सूर्य मंदिर के वास्तु योजना की तर्जपर किया ग आज युनेसको की विश्वध हरोहर सूची में दर्ज कोनार्क सोर्य मंदिर भारत और अन्य देशों से आए हर सैलानी और कला प्रेमी को अपनी और आकरशित करता है करता है